वो कह रहा है कि रेस्ट में आने से पार्टिकल ने ओरिजिन से इसकी टी का वैल्यू फाइंड करो। इस हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। आ, हम लोग काइनेमेटिक्स चैप्टर डिस्कस कर रहे थे, उसमें कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूलाज हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, काइनेमेटिक्स इक्वेशन की बात कर चुके हैं। आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे NEET एग्जाम के कुछ इंपॉर्टेंट पीवाईक्यूज की, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। अब अपने नोट्स निकाल लीजिए, पेन लेके और कॉपी लेके बैठ जाइए और क्लास शुरू करते हैं। आप जब भी किसी क्वेश्चन को देखेंगे तो पहले एक बार खुद से ट्राई करिए उसको अटेम्प्ट करने का, और अदरवाइज अगर आप उसमें किसी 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 जगह फंसते हैं तो फिर आप इस वीडियो को दोबारा से प्ले करके देख सकते हैं, ठीक है। ओके, तो शुरू करते हैं आज की क्लास। हमारा पहला क्वेश्चन है, देखिए क्या कह रहे हैं फर्स्ट क्वेश्चन में। कह रहा है एक व्हीकल है which travel half the distance with speed v, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। उसने जो पहला हाफ है, हाफ पार्ट है डिस्टेंस का, वो v स्पीड के साथ निकाला and the remaining distance with speed 2v, ठीक है। तो दो स्पीड्स हमें दे रखी हैं, पहला हाफ निकालने के लिए v और दूसरा हाफ निकालने के लिए 2v, ठीक है। और उसने पूछा the average speed of the vehicle is. तो आप याद करिए क्लास के अंदर मैंने आपको बताया था कि जब भी इस तरीके का सिचुएशन होता है कि कोई vehicle first half v1 speed के साथ निकालता है, सेकंड हाफ v2 स्पीड के साथ निकालता है, तो उसका जो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला मैंने लिखवाया था आपको, two times of v1 v2 divide by v1 plus v2, ठीक है। ये आप अपने नोट्स के अंदर देख भी सकते हैं, ये फॉर्मूला हमने ऑलरेडी नोट कर लिया है, ठीक है। तो two times of v1, v1 का वैल्यू उन्होंने दे रखा है हमें v और v2 का वैल्यू दे रखा है 2v, ठीक है। डिवाइड बाय नीचे आ जाएगा v1 प्लस v2 यानी v प्लस 2v। इसको सॉल्व करेंगे तो ऊपर हमारे पास बन जाएगा 4v स्क्वायर, नीचे बन जाएगा 3v, एक v से एक v कैंसिल हो गया तो बचा हमारे पास 4v by three. This is average speed, ठीक है। ये सिंपल फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन था। ये जितने भी क्वेश्चन आज हम लोग करेंगे सारे के सारे NEET के ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। ओके, सो देखते हैं कौन सा ऑप्शन बन रहा है हमारे पास। Four v by three, option number three is correct, ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री यानी C is correct. Okay, next बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास question number two, a bus travelling with travelling the first one third distance at a speed of ten kilometre per hour and the next one third at a speed of 20 kilometer per hour and the last one third at a speed of 60 kilometer per hour, the average speed of the bus is। तो इसमें ऐसा नहीं बोला गया कि फर्स्ट हाफ या सेकंड हाफ, इसमें पूरे डिस्टेंस को तीन हिस्सों में बांट दिया। उसने कहा पहला हाफ, पहला वन थर्ड उसने इससे निकाला है, सेकंड वन थर्ड इससे निकाला है, थर्ड वाला जो लास्ट वन थर्ड है वो इस वाली स्पीड के साथ निकाला है। हालांकि इसके लिए भी एक फॉर्मूला मैंने आपको नोट करवाया था। अदरवाइज अगर इस तरीके का क्वेश्चन आ रहा है तो आप सिचुएशन को दोबारा एनालाइज कर सकते हैं कि मान लो ये टोटल जर्नी है, इस जर्नी का इतना सा हिस्सा इसको हमने तीन हिस्सों में बांट लिया। जो फर्स्ट हिस्सा है इसको उसने निकाला, let's say total distance d है, तो फर्स्ट वाला जो हिस्सा हो जाएगा डी बाई थ्री, नेक्स्ट वाला हिस्सा भी कितना हो जाएगा डी बाई थ्री, और लास्ट वाला जो पार्ट है वो भी कितना हो जाएगा डी बाई थ्री। ये जो फर्स्ट है उसने निकाला वी वन स्पीड के साथ, ये वी टू स्पीड के साथ, ये।
We three speed के साथ। और ये वाला जो हिस्सा निकाला उसने, ये निकालने के लिए लेट से उसको टाइम लगा टी वन, ये वाला निकालने के लिए टाइम लगा टी टू और ये वाला निकालने के लिए टाइम लगा टी थ्री। आप बड़ा क्लियरली लिख सकते हैं कि जो टी वन का वैल्यू होगा, क्योंकि speed is distance upon time, तो टाइम क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ठीक है। सो टाइम आ जाएगा हमारे पास D by three V one, ये D by three one V one, yes. Time T two आ जाएगा हमारे पास D by three V two. Similarly T three आ जाएगा हमारे पास, टी थ्री आ जाएगा हमारे पास D by three V three. तीनों टाइम आ गए। हमें एक्चुअली चाहिए होता है एवरेज स्पीड फाइंड करने के लिए total distance divide by total time, तो इसलिए पहले मैंने टाइम फाइंड किए हैं तीनों के तीनों, कि पहला डिस्टेंस निकालने के लिए कितना टाइम लगा, दूसरा डिस्टेंस निकालने के लिए कितना टाइम लगा और तीसरा डिस्टेंस निकालने के लिए कितना टाइम लगा। अब लगाते हैं एवरेज स्पीड का फॉर्मूला। तो एवरेज स्पीड क्या होती है, टोटल डिस्टेंस। अब देखो टोटल डिस्टेंस क्या हो जाएगा, D by three, D by three and D by three, that is total D, ये तो टोटल डी हो गया ना, डिवाइड बाय टोटल टाइम में लिख देंगे T one plus T two plus T three और ये हो जाएगा टोटल डी है। अब यहाँ पे टी वन, टी टू और टी थ्री का वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देते हैं, विच इज हमारे पास है D by three V one, D by three V two plus D by three V three. यहाँ से डी कॉमन निकालोगे तो ऊपर वाले डी के साथ कैंसिल हो जाएगा, बचेगा जो हमारे पास that is one by V one plus one by V two plus one by V three. अगर आप V one, V two, V three का नीचे एलसीएम लेंगे और इसको ऊपर भेजेंगे, अच्छा यहाँ से एक थ्री भी बचता है ना, थ्री भी तो नीचे कॉमन निकाला था हमने, ठीक है। आप यहाँ से अगर v1, v2 और v3 का एलसीएम लेंगे और ऊपर भेजेंगे तो आपके पास यही फॉर्मूला थोड़ा कन्वर्ट हो जाएगा इस फॉर्म में, three times of v1, v2, v3 and whole divide by v1, v1 v2 plus v1 v3 plus v2 v3। तो हालांकि ये रिजल्ट हम ऑलरेडी किसी क्वेश्चन में प्रूव भी कर चुके हैं, जो पहले हमने पीवाईक्यू डिस्कस किए थे वहां पे ये स्टैंडर्ड रिजल्ट हम यूज भी कर चुके हैं, लेकिन ठीक है दोबारा से हमने इसको प्रूव भी कर लिया। अब बस जो वैल्यूज उसने दे रखी हैं कि वी वन कितना, वी टू कितना, वी थ्री कितना, जस्ट वो सब्सटीट्यूट करनी है और हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। एक बार दोबारा से इस फॉर्मूले को लिखता हूँ। तो हमारे पास एवरेज स्पीड का फॉर्मूला आया, जब कोई पार्टिकल पूरे डिस्टेंस को तीन हिस्सों में यानी तीन बराबर हिस्सों में ट्रेवल करता है, ठीक है। तो हमारे पास जो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला आया वो आया three times of v one, v two, v three and divide by v one v two plus v one v three plus v two v three, ठीक है। अब वैल्यू पुट कर देते हैं, एक बार देख लेते हैं वी वन वी टू का वैल्यू कितना है। वी वन का वैल्यू है टेन एंड वी टू का वैल्यू है ट्वेंटी और वी थ्री का वैल्यू है सिक्सटी, यानी टेन, ट्वेंटी और sixty. Just put the values and get the answer. So we have V average is equal to three time of ten, twenty and last वाला है sixty and divided by V one into V two, ठीक है, वी वन इंटू वी टू यानी टेन इंटू ट्वेंटी है ना, तो ये हो जाएगा टू हंड्रेड, ठीक है, प्लस V one into V three that is six hundred plus V two into V three that is twelve hundred. Okay, ये सॉल्व करके ये बनेगा हमारे पास। इसको भी अगर आप सॉल्व करोगे तो ये बन जाएगा आपके पास thirty into twelve hundred and whole divide by, नीचे भी देख लीजिए क्या बन गया, two thousand plus six eight eight and that is two thousand, है ना। ये बना था two hundred plus six hundred eight hundred plus twelve hundred that is two thousand, ठीक है। तो हमारे पास ऊपर देखिए क्या बन गया, यहाँ से कुछ कैंसिल हो रहा तो उसको कैंसिल कर देते हैं, तीन जीरोस यहाँ वाली इन जीरोस को ख़त्म कर देंगी, ऊपर बचेगा हमारे पास थर्टी सिक्स, नीचे बचेगा हमारे पास टू, कैंसिल करके आ जाएगा एटीन किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो जो एवरेज स्पीड होएगी इस व्हीकल की that is eighteen kilometre per hour, option C is correct, ठीक है। एक बार फॉर्मूला अगर आपने अपने नोट्स में नहीं नोट किया तो remember this formula to find the average speed when a vehicle covers a particular distance in three equal parts, ठीक है, with different speed, with variable speed v1, v2 and v3। Okay, तो चलिए ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number three, question number three में क्या दे रखा है, a car covers the first half of the distance between the two places at 40 kilometer per hour and other half at 60 kilometer per hour. Okay, and find the average speed of the car. आप वीडियो को पॉज करिए, खुद से सोल्यूशन निकालिए, क्योंकि फर्स्ट क्वेश्चन से बिल्कुल मिलता जुलता क्वेश्चन है और इस तरह का question multiple time JEE exam में भी पूछा गया है, मल्टीपल मल्टीपल टाइम इन्होंने NEET एग्जाम में भी पूछा है। NEET एग्जाम में ये क्वेश्चन दो से तीन बार पूछा जा चुका है। कई बार वो सिर्फ इतना बोलेगा कि फर्स्ट हाफ we one speed के साथ निकाला, सेकंड हाफ we to speed के साथ निकाला, और सम टाइम जैसे ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में उसने वी वन और वी टू की वैल्यू भी आपको प्रोवाइड कर दी। बस आपको फॉर्मूला याद रखना है। फॉर्मूला क्या था, V average is equal to two times of V one V two divide by V one plus V two. Value put करिए, क्या दे रखा है इसमें, first half of the distance with speed forty और सेकंड हाफ विद सिक्सटी, ठीक है। तो हमारे पास आ जाएगा two times of forty into sixty divide by forty plus sixty. O okay, तो ऊपर आ जाएगा हमारे पास forty eight, forty eight zero zero, yes, नीचे आ जाएगा हमारे पास हंड्रेड, ठीक है। इसको कट करेंगे तो आंसर आ जाएगा फोर्टी एट किलोमीटर पर आवर। तो एवरेज स्पीड जो आ गई इस व्हीकल की that is forty eight kilometre per hour. ठीक है, एक बार चेक कर लेते हैं, forty eight, option B is correct, ठीक है, option B is correct. Easy question था, सीधा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था। ओके, अब नेक्स्ट बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर। इसमें क्या कह रहा है, देखिए क्या कह रहा है, two cars P and Q starts from a point at the same time in a straight line and their positions are represented by this and this. यानी उनकी पोजीशन uh, कैसे टाइम के साथ वेरी कर रही है वो हमें उन्होंने क्वेश्चन के अंदर प्रोवाइड कर दिया है। आपने सिर्फ इस चीज़ पे फोकस करना है।
ये क्या दे रखा है और ये क्या है। ठीक है, कार पी की पोजीशन दे रखी है, कार क्यू की पोजीशन दे रखी है, और पूछ क्या रहा है, at what time do the car have the same velocity, किस टाइम पे दोनों कार का सेम velocity होगा। बहुत आसान क्वेश्चन है। कार पी का पोजीशन दे रखा है, कार क्यू का पोजीशन दे रखा है, अगर आप उनकी पोजीशन को with respect to time differentiate करोगे तो आपको उनका velocity मिल जाएगा। और बस वो यही तो पूछ रहा है कि कब पी की velocity क्यू की velocity के बराबर हो जाएगी। तो पहले velocity निकालते हैं डिफरेंशिएट करके, बाद में दोनों को इक्वेट कर देंगे, वहां से एक टाइम का वैल्यू आ जाएगा, ठीक है, और फिर देख लेंगे किस एक्सप्रेशन से वो मैच कर रहा है। ओके, तो लिखते हैं कार पी का पोजीशन पहले। कार पी का पोजीशन हमें दे रखा है एक्सपी, एक्सपी हमें दे रखा है A T plus B T square, है ना, A T plus B T square. इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो D X P divide by D T, ये हमारे पास आ जाएगा। डिफ्रेंशिएट करोगे तो टू ए टी प्लस, अच्छा ए टी था, सॉरी एक मिनट एक मिनट, आ, सिर्फ ए टी है तो इरेज कर लेते हैं, ए टी है सिर्फ, A T plus B T square सिर्फ इतना है। इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, D X P by D T is equal to, ये आ जाएगा सिर्फ ए टाइम का विद रिस्पेक्ट टू टी का with respect to time one plus T square का आ जाएगा टू बी टी। और ये जो चीज़ आई है ये क्या आई है मेरे पास, कार पी का स्पीड, तो उसको लिख लेता हूँ V P, V P is equal to A plus two B T को लिख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब दूसरी साइड जो उसने कार क्यू का पोजीशन दे रखा है एक बार उसको लिखते हैं। तो कार क्यू का पोजीशन क्या दे रखा है, देखिए F T minus T square, यहाँ पे एफ ए और बी कांस्टेंट है, ठीक है, F T minus T square, इसको लिख लेते हैं F T minus T square. इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं D X Q divide by D T, क्या आ जाएगा यहाँ से देखिए, with respect to time differentiate करोगे तो यहाँ से आ जाएगा एफ माइनस टू टी। और ये क्या चीज़ आई है, ये आई है कार क्यू का स्पीड है ना, क्यू का speed that is F minus two T. Okay, तो कार पी का स्पीड भी आ गया, कार क्यू का स्पीड भी आ गया। बस उसने यही बोला था कि किस टाइम पे दोनों कार्स का जो स्पीड है वो एक दूसरे के बराबर होगा, ठीक है। तो बस दोनों स्पीड को एक दूसरे के बराबर रख दो, यानी कि V P is equal to V Q कर देते हैं, इक्वेट कर देते हैं। जैसे आप इक्वेट करेंगे आपके पास बनेगा A plus two B T is equal to F minus two T. हम टाइम निकालना चाहते हैं तो जो टाइम जिनमें जिन टर्म्स में आपको टाइम दिख रहा है उनको एक साइड ले जाइए और जिन जो कांस्टेंट है उनको एक साइड रख लेते हैं। हम क्या करते हैं, ए को उधर ले जाते हैं तो हमारे पास आ जाएगा एफ माइनस ए, और वो जो टू टी है जब इधर आएगा तो हमारे पास आ जाएगा two B T plus two T, ठीक है। और यहाँ से अगर टी कॉमन निकालोगे तो अंदर बचेगा two B plus two is equal to F minus A. यहाँ से अगर टी निकालना चाहते हो तो टी आ जाएगा F minus A upon two B plus two, तो यहाँ से टी आ जाएगा F minus A upon two common निकाल लेंगे तो बी प्लस ए। एक बार चेक कर लेते हैं, sorry two B plus two था तो सिर्फ वन आएगा, है ना, तो बी प्लस वन। ठीक है, तो ये हमारे पास वो टाइम है जिस टाइम पे दोनों कार का जो velocity है वो एक दूसरे के बराबर आएगा। ठीक है, एक बार ऑप्शन चेक करते हैं। आ, हमारे पास है F minus A upon two B plus one, F minus A upon two B plus one, option B is correct. ठीक है, F minus A upon two B plus one. Okay, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव। क्या कह रहे हैं इस क्वेश्चन में, एक बार देखिए। If the velocity of the particle is v, ये velocity दे रखी है उसने हमें, हमें इस पे फोकस करना है सबसे पहले, ये जो velocity दे रखा है, where a and b are constants then the distance travelled by it between one second and two second. वो कह रहा है कि इस व्हीकल ने वन सेकंड से लेके टू सेकंड तक डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया और दिया क्या हुआ है, velocity. ठीक है, तो यहाँ पे हमने क्लास में भी बात करी थी, जब हमारी रेगुलर क्लास चल रही थी उसमें भी हमने बात करी थी कि जब आपको पोजीशन दिया है उसको डिफ्रेंशिएट करते हो तो velocity आती है, उसको डिफ्रेंशिएट करते हो तो acceleration आती है। लेकिन कई बार इसका रिवर्स में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि अगर acceleration प्रोवाइडेड है विद रिस्पेक्ट टू टाइम और उससे velocity पूछा जाता है तो आपको भी एक स्टेप पीछे जाना है, इसका मतलब आपको इंटीग्रेशन वाला टेक्निक यूज़ करना है, यानी कैलकुलस यूज़ करना है। और अगर आपको velocity दे रखा है और फिर पीछे डिस्टेंस पूछ रखा है तो इसका मतलब फिर से आप velocity को इंटीग्रेट करेंगे तो आपको डिस्टेंस मिल जाएगा जिस भी रेंज में आपको डिस्टेंस चाहिए, जैसे टी की वैल्यू वन सेकंड से लेके टू सेकंड तक चाहिए। तो क्या करते हैं इस क्वेश्चन में, ये जो velocity दे रखी है इसको लिखते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, A T plus B T square. तो the given velocity, the given velocity is A T plus B T square. अच्छा, ये जो velocity है क्योंकि ये टाइम पे डिपेंड कर रही है तो ये इंस्टेंटेनियस velocity दे रखी है, इसको मैं लिख सकता हूँ d x by d t is equal to A T plus B T square. ठीक है, अब ये जो डी टी है इसको उस साइड ले जाता हूं तो मेरे पास आ जाएगा d x is equal to A T plus B T square into d t. इस इक्वेशन ने मुझे एक इन्फॉर्मेशन दिया और वो इन्फॉर्मेशन ये है कि डी टी टाइम के अंदर पार्टिकल ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, dx। dt time के अंदर पार्टिकल ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, dx। हमें कहां से कहां तक पता करना है, वन सेकंड से लेके टू सेकंड, यानी स्मॉल इनफाइनाइटेसिमल इंटरवल के लिए उसने डिस्टेंस दे दिया, हमें एक बड़े इंटरवल के लिए चाहिए तो दोनों साइड इंटीग्रेट कर देंगे। ठीक है, तो हम इस इक्वेशन को करेंगे integrate. So integrating the above equation between the limits, dx को इधर इंटीग्रेट करेंगे और इस साइड किसको इंटीग्रेट करेंगे, a t plus b t square into d t. ठीक है, अब dx का इंटीग्रेशन करोगे तो आपको पता क्या आएगा, x, ठीक है। और क्वेश्चन के अंदर मुझे लगता है ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं था कि पार्टिकल ने स्टार्ट कहाँ से किया। अगर कुछ भी मेंशन नहीं है तो आप मान के चलेंगे कि पार्टिकल ने स्टार्ट ओरिजिन से किया है, ठीक है। So if the velocity of the particle is this, okay, so हम मान के चलेंगे कि पार्टिकल ने ओरिजिन से स्टार्ट किया है, ठीक है। अदरवाइज कई बार क्वेश्चन में ये मेंशन रहता है कि पार्टिकल ने यहाँ से स्टार्ट किया है वन से लेके, तो फिर आप यहाँ पे एक्स की वो लिमिट पुट करेंगे, लोअर लिमिट वो पुट करेंगे जहाँ से पार्टिकल ने स्टार्ट किया है, ठीक है। तो हमारे पास आ जाएगा यहाँ से, आ, <clears throat> इसका इंटीग्रेशन करेंगे ए टी का, तो हमारे पास आ जाएगा A t square divide by two. अच्छा, इसकी लिमिट्स रहेंगी वन से लेके टू सेकंड, क्योंकि उसने बोला था वन सेकंड से लेके टू सेकंड में कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है, ठीक है। तो ये आ जाएगा A t square by two, ये आ जाएगा B t cube divide by three, और लिमिट सब्सटीट्यूट कर देंगे इसकी वन से लेके टू। अब बस अगला काम ये है कि लिमिट सब्सटीट्यूट करनी है। मेरे पास आ जाएगा x is equal to, पहले अपर लिमिट पुट करते हैं तो हमारे पास आ जाएगा a into four divide by two plus B into eight divide by three and minus lower limit put करेंगे। लोअर लिमिट पुट करेंगे तो जहां जहां आपको t दिख रहा है वहां पे वन पुट कर दीजिए, that is a by two and plus b by three. Okay, इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये हमारे पास आ जाएगा four a by two plus eight b by three minus a by two minus b by three, ठीक है। ए वाली टर्म्स को एक साथ अरेंज कर लेते हैं, तो ए वाली टर्म्स को एक साथ अरेंज करोगे तो आपके पास बन जाएगा three a by two. In terms को अगर एक साथ अरेंज करोगे तो आपके पास बनेगा seven b by three. तो this is the distance travelled by the particle between one second to two second. One second, one second से लेके दो सेकंड के बीच में उसने इतना डिस्टेंस ट्रेवल किया है, ठीक है। एक बार मैच करते हैं किस ऑप्शन से मैच कर रहा है। Three a by two and seven b by three, three a by two and seven b by three, option C is correct. Okay, easy question था, लेकिन इसमें एक्चुअली velocity देके डिस्टेंस पूछा है। कई बार acceleration देके velocity पूछते हैं या acceleration देके पहले velocity फिर डिस्टेंस पूछते हैं, खास करके JEE एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको इंटीग्रेशन का टेक्निक यूज करना है वहाँ पे। Okay, next question number six. Question number six में क्या बोला जा रहा है, देखिए, a particle moves along a straight line OX at a time t, the distance of the particle from origin is given by this. तो उसकी position with respect to time क्या है वो उसने क्वेश्चन में मेंशन कर दिया, ठीक है। How long would the particle travel before coming to rest, ठीक है। क्वेश्चन पूछने का तरीका थोड़ा सा चेंज किया है, पोजीशन दे रखा है, वो कह रहा है कि रेस्ट में आने से पहले पार्टिकल ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया होगा, और क्योंकि उसने ओरिजिन से स्टार्ट किया तो ये मेंशन कर दिया कि पार्टिकल ने स्टार्ट कहां से किया है, नहीं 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 सॉरी, पार्टिकल ने ओरिजिन से स्टार्ट नहीं किया है, पार्टिकल मूव्स अलोंग, अच्छा हम टी का वैल्यू जीरो पुट करके ये पता कर लेंगे कि पार्टिकल ने स्टार्ट कहाँ से किया, ठीक है। वो कह रहा है how long would the particle travel before coming to rest, rest में आने से पहले पार्टिकल ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है, ठीक है। तो ये हमें कैलकुलेट करना है। तो पार्टिकल का पोजीशन लिखते हैं, दे रखा है x is equal to forty plus twelve t minus t cube, twelve t minus t cube. अब रेस्ट पे कब आया, पहले तो वो टाइम पता होना चाहिए, और रेस्ट पे जब आएगा तो हमें पता है कि उसका velocity जीरो हो जाएगा, है ना। तो इसको डिफ्रेंशिएट करके पहले velocity निकालते हैं, तो d x by d t करते हैं, d x by d t करेंगे तो आ जाएगा फोर्टी, सॉरी फोर्टी है ना, तो इसका तो जीरो हो जाएगा, zero plus twelve minus three t square. अब जब वो रेस्ट पे आया होगा तो उसका ये जो velocity है या, या फिर उसका ये जो स्पीड है वो जीरो हो गया होगा, तो इसको जीरो पुट कर देते हैं, वहां से एक टाइम का वैल्यू आएगा, तो हमारे पास आ जाएगा twelve minus three t square is equal to zero, which will gives you three t square is equal to twelve और टी इज इक्वल टू टू, ठीक है। प्लस माइनस टू आएगा, बट टाइम कभी भी नेगेटिव हो नहीं सकता, तो हमने पॉजिटिव वैल्यू चूज की, ठीक है। तो टाइम की वैल्यू टू सेकेंड पे पार्टिकल रेस्ट पे आया, और ये पता करते हैं कि particle t is equal to two second पे था कहाँ, पहले उसका पोजीशन पता करते हैं ना। Particle at t is equal to two second पे था कहाँ, कहाँ पे था, देखिए forty plus twelve into two minus two का क्यूब दैट इज एट, तो हमारे पास आ जाएगा यहाँ से forty plus twenty four minus eight, ये बन जाएगा हमारे पास forty plus twenty four minus eight is sixteen, that is fifty six metre. ये पता चल गया हमें particle t is equal to two second पे कहाँ था, ठीक है, ओके। और पहले ये भी पता कर लेते हैं कि particle t is equal to zero पे कहाँ था, particle t is equal to zero second पे कहाँ था। इसी उसी एक्सप्रेशन में t की वैल्यू जीरो पुट कर दीजिए तो आपको यहाँ से मिलेगा फोर्टी मीटर, ठीक है। यानी t is equal to zero पे वो फोर्टी मीटर पे था, और t is equal to two second पे जब पार्टिकल रेस्ट पे आया तो वो 56 मीटर पे था। तो उसकी इनिशियल पोजीशन पता है, उसकी फाइनल पोजीशन पता है, उसने डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया, final position minus initial position, तो जो डिस्टेंस उसने ट्रेवल किया है that is equal to 56 metre minus 40 metre, that is approximately 60 metre. तो ऑप्शन सी इज करेक्ट, ठीक है। समटाइम इस क्वेश्चन को आ, कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं, सीधा t is equal to two second पे उसका पोजीशन देख के बोल देते हैं 56 मीटर पे है, लेकिन उसने बोला पार्टिकल रेस्ट में आने से पहले कितना ट्रेवल किया, यानी t is equal to zero से लेके t is equal to two second में बीच में उसने डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया, तो that is not 56, 56 metre, that is 16 metre. Okay, next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। इसमें क्या कह रहे हैं, the motion of the particle along a straight line is described by the equation. अच्छा, इसमें भी क्या दे रखा है, पार्टिकल का position with respect to time कैसे वेरी कर रहा है ये हमें गिवन है। क्या पूछा क्या जा रहा है, where x is in metre and t is in second.
The retardation of the particle when its velocity is zero. बहुत आसान क्वेश्चन है, पोजीशन दे रखी है, इसको डिफरेंशिएट करोगे तो velocity आएगी, उसको भी डिफरेंशिएट करोगे तो acceleration आएगी। वो कह रहा है जब इसका velocity जीरो है उस टाइम पे acceleration बताओ कितना है। तो पहले तो तीनों चीजें निकालते हैं, फिर वो जो पूछ रहा है फिर उस पर फोकस करेंगे। उसने कहा x is equal to eight plus twelve t, पहले पोजीशन लिखते हैं क्या दे रखी है, x is equal to eight plus twelve t, eight plus twelve t minus t cube, minus t cube, ठीक है। इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो d x by d t से मुझे को मिल जाएगा velocity, है ना। क्या आ जाएगा इसका, जीरो हो जाएगा, इसका हो जाएगा ट्वेल्व, इसका हो जाएगा माइनस थ्री टी स्क्वेयर। तो मुझे velocity मिल गया उसका, that is twelve minus three t square, ठीक है। पार्टिकल का velocity पता चल गया। अब अगर मैं इसको भी डिफ्रेंशिएट करूंगा तो मुझे acceleration मिल जाएगा, यानी कि d v by d t, that will that will give us acceleration, that is zero, twelve का derivative zero minus three t square का हो जाएगा सिक्स टी, ठीक है, थ्री टी स्क्वेयर का हो जाएगा सिक्स टी, और यहाँ से आ गया मेरे पास acceleration. So we get acceleration is equal to minus six t, ठीक है। अब आते हैं उसके क्वेश्चन वाली लैंग्वेज पे। वो कह रहा है पार्टिकल का रिटार्डेशन यानी कि acceleration कितना है of the particle when its velocity is zero. कह रहा है जब velocity जीरो है तब acceleration कितना है। तो देखो velocity को जीरो पुट कर देते हैं, ठीक है, velocity को जीरो के बराबर पुट करके वो टाइम पता कर लेते हैं जिस टाइम पे velocity जीरो हुआ। तो velocity को आप जैसे ही जीरो करोगे, v is equal to twelve minus three t square, इसको जीरो कर दीजिए, यहाँ से आपको एक टाइम का वैल्यू मिलेगा, ठीक है। तो टाइम का वैल्यू आपको मिलेगा यहाँ से टू सेकेंड, यानी t is equal to two second पे पार्टिकल मोमेंटरली रेस्ट पे आया था और उस टाइम पे उसको acceleration या डी acceleration जो मिल रहा था वो कितना मिल रहा था वो पता कर लेते हैं। इसी acceleration में वापस आइए, t का वैल्यू टू पुट कर दीजिए, तो that is equal to minus twelve metre per second. Okay, अब देख लेते हैं ऑप्शन कौन सा आ रहा है, माइनस ट्वेल्व, यानी उसने पहले रिटार्डेशन बोल दिया था इसलिए नेगेटिव साइन नहीं लगाया, option D is correct. Okay, next question है मेरे पास क्वेश्चन नंबर नाइन। इसमें क्या कह रहा है, the displacement of the particle. Question number nine में कह रहा है the displacement of the particle varies with time as this, the acceleration of the particle will be zero at time t equal to, ठीक है। वो कह रहा है कि आपको displacement दे रखा है, इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो velocity आएगा, उसको भी डिफरेंशिएट करेंगे तो acceleration आएगा। तो बता रहा है कि किस टाइम पे उसका जो acceleration है वो जीरो है। तो पहले इस पोजीशन को लिखते हैं, जो पोजीशन दे रखी है s is equal to s is equal to a t square minus b t cube, ये दे रखा है s is equal to a t square minus b t cube. Okay, इसको डिफरेंशिएट करते हैं, इसको जैसे ही हम डिफरेंशिएट करेंगे d s by d t तो हमें मिल जाएगा velocity. ओके, यहाँ से मिल जाएगा इसका velocity या फिर स्पीड। डिफरेंशिएट करेंगे तो आ जाएगा two a t minus three b t square, ठीक है, ये आ गई velocity. इसको भी फर्दर डिफरेंशिएट करेंगे तो मुझे मिल जाएगा acceleration, that is d v by D T. तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा two a with respect to time, इसको डिफरेंशिएट करेंगे and minus six B T, minus six B T, यानी acceleration का वैल्यू आ गया two a minus six B times, ठीक है। और बस उसने उसने यही पूछा है कि किस टाइम पे इसका जो acceleration है वो जीरो होगा, तो जो भी acceleration है उसको जीरो के बराबर पुट कर देते हैं। तो दैट मीन्स कि two a minus six B T is equal to zero, यहाँ से आ जाएगा two a is equal to six B T, और we can say t is equal to हमारे पास यहाँ से आ जाएगा ए अपॉन थ्री बी, यानी जब टाइम का value a upon three b है उस टाइम पे जो पार्टिकल का acceleration है वो जीरो है। A upon three b, option B is correct. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है, देखिए इसमें कह रहा है two bodies of masses one K G and three K G are dropped from heights of sixteen metre and twenty five metre. दो बॉडीज हैं, दोनों के मासेस भी अलग अलग दे रखे हैं, one K G and three K G, और एक को उन्होंने ड्रॉप किया है सिक्सटीन मीटर की हाइट से और एक को ट्वेंटी फाइव मीटर की हाइट से, ऐसे करके रिलीज कर दिया simultaneously. The ratio of the time taken by them to reach the ground is, ठीक है, और रिलीज किया तो इनिशियल velocity को हम जीरो मान लेंगे। एक चीज तो क्लियर है कि जब बॉडीज को ऐसे करके रिलीज किया जाता है और बॉडी का जो फ्री फॉल हो रहा है उस केस में मास पे फर्क नहीं पड़ता, यानी मास के मास कितना है किसी बॉडी का, इससे उसका टाइम कितना लग रहा है या उसका फाइनल velocity क्या होगा, इस, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है ना, ठीक है। तो मास से तो इंडिपेंडेंट है कि कितना टाइम लगेगा। अब ये देखते हैं कि टाइम किसको कितना लगेगा, है ना, और उसने टाइम्स के रेशियो पूछ रखे हैं। तो नेक्स्ट स्लाइड पे लिखते हैं, हमारे पास हाइट का फॉर्मूला होता है h is equal to U T plus half A T square. ये थर्ड काइनेमेटिक्स इक्वेशन जो हमने पढ़ी थी कि किसी पार्टिकल ने मान लो टी टाइम के अंदर एच डिस्टेंस या एच displacement है, you initial velocity दी है, ए acceleration के साथ मूव कर रहा है। अब क्योंकि दोनों बॉडीज को रिलीज किया है तो दोनों बॉडीज ने जो हाइट निकाला होगा आ, वो, वो उसने हमें दे रखा है, है ना। तो पहली वाली बॉडी के लिए लिख लेते हैं एच वन, क्योंकि दोनों को इनिशियली रेस्ट से रिलीज किया तो ये तो जीरो हो गया, प्लस हाफ जी, मान लेते हैं पहली बॉडी को टाइम लगा टी वन, ओके, और दूसरी बॉडी को टाइम लगा लेट से T two, that is zero plus half G T two square, okay. T one T two के रेशियो ही तो हमसे वो पूछ रहा है, तो दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर देते हैं, इसको इससे डिवाइड कर देते हैं। जैसे ही आप डिवाइड करेंगे आपके पास आ जाएगा H one upon H two is equal to half G T one square divide by half G T two square. Half G से हाफ जी कैंसिल हो गया, एच वन का वैल्यू आपको सिक्सटीन मीटर दे रखा है, ओके, और एच टू का वैल्यू आपको ट्वेंटी फाइव मीटर दे रखा है, एंड जी से जी कैंसिल हो गया, इधर आ गया T one upon T two का स्क्वायर, ठीक है। ये जो स्क्वायर है इस साइड आके बन जाएगा square root, that is sixteen upon twenty five is equal to T one upon T two, ठीक है। ये आ जाएगा फोर अपॉन फाइव। तो दोनों को कितना टाइम लगेगा उसका जो रेशियो है that is four upon ठीक है, ऑप्शन सी इज करेक्ट, ठीक है, option C is correct. Okay, क्योंकि उसने बोला था 16 मीटर वाले को ऊपर रखना है, 25 मीटर वाले को नीचे रखना है, तो वही हमने प्रोसीड किया है। अदरवाइज अगर आप उल्टा कर देते तो फाइव बाई फोर वाला ऑप्शन भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11, इसमें क्या कहा जा रहा है, the distance travelled by the particle starting from rest moving with acceleration this in the third second. ये एक हमने चौथी काइनेमेटिक्स इक्वेशन जो लिखी थी ना, distance travel by the particle in nth second, वहां से क्वेश्चन पूछा गया है। तो एक बार फॉर्मूला लिखते हैं। फॉर्मूला क्या लिखवाया था, distance travel by the particle in the nth second, that is u plus a by two, two n minus one. अब वो कह रहा है इन द थर्ड सेकंड, इसका मतलब एन का वैल्यू कितना दे दिया, 3, और acceleration का वैल्यू भी आपको प्रोवाइडेड है क्वेश्चन के अंदर, कितना दे रखा है, फोर बाय थ्री, ठीक है, that is given to you four by three metre per second square, ठीक है। अब बस यही पूछ रहा है कि कितना डिस्टेंस उसने ट्रेवल किया थर्ड सेकंड में, एस थ्री पूछ रहा है। इनिशियली रेस्ट से स्टार्ट किया तो यू का वैल्यू हो गया जीरो, प्लस वो बोल रखा है क्वेश्चन में कि इनिशियली उसने रेस्ट से स्टार्ट किया तो यू का वैल्यू जीरो, वैल्यू पुट कर दीजिए, ए का वैल्यू है फोर बाय थ्री यानी four by three into two, और एन का वैल्यू है three, that is two into three minus one, which will give us two by three, ये आ जाएगा six minus one that is five, तो two into five divide by three that is ten by three metre, that is ten by three metre. Okay, ten by three metre, option C is correct. Okay, easy question था, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था और लैंग्वेज में बोल रखा था कि रेस्ट से स्टार्ट किया, किस कांस्टेंट acceleration से वो मूव कर रहा है और तीसरे सेकंड में उसने डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 में क्या कहा जा रहा है, a particle moves in a straight line with constant acceleration, ठीक है, कांस्टेंट acceleration से मूव कर रहा है। It changes its velocity from 10 metre per second to 20 metre per second. अच्छा, इसकी velocity चेंज हुई है 10 से 20 while passing through a distance of 135 metre in t second and the value of t is. उसने बोला कि t का वैल्यू फाइंड करो इस velocity को इतने में चेंज होने के लिए। तो देखो पहला काम तो ये कि acceleration पता होना चाहिए, तभी हम लोग कर सकते हैं इस क्वेश्चन को, ठीक है। तो सोचते हैं इस क्वेश्चन को, इसका इनिशियल velocity दे रखा है हमें 10 मीटर पर सेकंड, इसका फाइनल velocity दे रखा है 20 मीटर पर सेकंड, ठीक है, और ये velocity इस velocity में चेंज हुआ है by travelling a distance of 135 metre और पूछ रहा है कि ये सब होने के लिए टाइम कितना लगा, ठीक है। तो हमें जो इक्वेशन दिमाग में आ रही है that is v is equal to u plus a t. हम इससे टाइम निकाल सकते हैं लेकिन इसके लिए हमें चाहिए a, ठीक है, और a निकालने के लिए हम लोग सेकंड इक्वेशन की तरफ बढ़ते हैं, that is v square minus u square is equal to two a s, क्योंकि हमें a निकालना है, s भी दिया हुआ और velocity जो है फाइनल और इनिशियल वो भी प्रोवाइडेड है, ठीक है। तो अप्लाई करते हैं वी स्क्वायर, वी स्क्वायर मतलब टू ट्वेंटी का स्क्वायर है ना, तो हमारे पास आ जाएगा 420 का स्क्वायर माइनस 100 u का square is equal to two A हमें निकालना है, एस का वैल्यू भी 135 दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ से ए निकल जाएगा, ये आ जाएगा 300 डिवाइड बाय ये आ जाएगा 270 इक्वल टू ए। तो कट करोगे तो आपके पास आ जाएगा टेन बाय नाइन, है ना। तो आपके पास ए का वैल्यू यहाँ से आ गया ten by nine metre per second square, ठीक है। तो मैंने जब सेकंड इक्वेशन यूज़ करी, उसकी जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइडेड थी उससे मुझे ए मिल गया। अब अगर ए मिल गया तो अब टी निकालना बहुत आसान है। इसी वैल्यू, इसी फर्स्ट वाली इक्वेशन में दोबारा पुट कर देंगे v, u और ए का वैल्यू, तो टी मिल जाएगा। तो यहाँ से आ जाएगा v minus u divide by a is equal to t। तो हमें टी तो चाहिए था। V का वैल्यू 20 है, u का वैल्यू 10 है, a का वैल्यू है टेन बाय नाइन, तो नाइन चला जाएगा यहाँ पे इक्वल टू टी, ठीक है। तो ये आ जाएगा nine into ten divide by ten is equal to t, ten से टेन घंट गया, टी का वैल्यू आ गया नाइन सेकेंड, ठीक है। देखते हैं कौन सा ऑप्शन बन रहा है, option D is correct, nine second. Okay, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। इसमें क्या कहा जा रहा है, a body starts from rest, what is the ratio of the distance travelled by the body during the fourth and the third second. तीसरे सेकंड और चौथे सेकंड में उसने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया है उसका रेशियो बताना है, ठीक है। फिर से वही distance travel by the object in the nth second, वो वाला फॉर्मूला लगेगा। और रेस्ट से स्टार्ट किया तो यू का वैल्यू जीरो हो गया, ओके, और acceleration ए ले लेते हैं। तो करते हैं इस क्वेश्चन को। Let S4 is the distance traveled by the particle in the fourth second, S3 is the distance traveled by the particle in the third second. Formula लगाएंगे, इनिशियल velocity जीरो है, acceleration a by two और टू एन माइनस वन होता है तो एन की जगह पे आ जाएगा फोर, एंड डिवाइड बाय, फिर से इसके लिए भी जीरो इनिशियल velocity है, ए बाय टू, एन की जगह पे आ जाएगा इस केस में थ्री। इसको सॉल्व कर लेते हैं, S four divide by S three that is equal to A by two से ए बाई टू कैंसिल, ऊपर बना eight minus one that is seven, नीचे बना six minus one that is five, तो सेवन बाय फाइव, ठीक है। फोर्थ सेकंड और थर्ड सेकंड में उसने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया that is seven by five के रेशियो में आ रहा है। देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन बन रहा है, option A is correct, seven by five. Next देखिए लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। इसमें क्या कहा जा रहा है, a car accelerate from rest at a constant rate alpha from some time for some time, after which it deaccelerate at a constant rate beta and comes to rest. If the total time elapses t, then the maximum velocity acquired by the car is. ठीक है, इसको ग्राफ से करने का ट्राई करते हैं। इसमें उसने हमें बोल रखा है कि एक कार है विच इज एक्सेलरेटिंग, में कुछ ऐसा सा दे रखा है कि एक कार है विच इज़ एक्सेलरेटिंग, ये सिचुएशन दे रखा है हमें, और कार एक्सेलरेट कर रही है फॉर सम टाइम और उसके बाद डी एक्सेलरेट कर रही है फॉर द नेक्स्ट टाइम, ये एक सिचुएशन दे रखा है, ठीक है। मान लेते हैं कि जो ग्राफ हमने प्लॉट किया this is velocity time graph, ठीक है। तो ये अल्फा आपको दे रखा है, ये बीटा रेट से इधर डी एक्सेलरेट हुई, मान लेते हैं ये टी वन टाइम लगा और मान लेते हैं यहाँ से यहाँ तक लिए टी टू टाइम लगा, और एक्सेलरेट हुई है तो उसने एक मैक्सिमम velocity वी मैक्स को टच किया होगा, है ना, उसने एक मैक्सिमम velocity वी मैक्स को टच किया होगा, अंडरस्टैंड, ठीक है। रेस्ट से इसने स्टार्ट किया है, ओके। तो क्या करते हैं, क्योंकि अल्फा और बीटा अलग अलग हैं और यहाँ से यहाँ तक टोटल टाइम उसने बोल दिया कि टी लगा है, तो पहला टास्क हमारा यही है कि हमें वी मैक्स निकालना है ना। तो वी मैक्स कैसे निकलेगा, उसके लिए अगर आप ध्यान से देखिए, आपको पता है velocity time ग्राफ का जो स्लोप होता है वो आपको acceleration देता है ना। तो वही अप्रोच लगाते हैं, हम लिखेंगे जो acceleration अल्फा होगा that is slope of this triangle है ना, इसको लिख लेते हैं ओ ए बी और इसको लिख लेते हैं सी, ठीक है। तो जो ए सी है वो स्लोप निकालने के लिए हेल्प करेगा ए सी, क्योंकि स्लोप क्या होती है टेन थीटा से भी लिख सकते हैं, और अगर टेन थीटा से लिख सकते हैं तो टेन थीटा क्या होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, और परपेंडिकुलर यहाँ पे ए सी है और बेस का वैल्यू क्या है टी वन। यहाँ से आ जाएगा alpha T one is equal to A C, A C का वैल्यू ही तो वी मैक्स है, ए सी का वैल्यू ही तो वी मैक्स है। यहाँ से अगर टी वन निकालोगे तो that is V max divide by alpha, ठीक है। एंड सिमिलरली अगर आप दूसरी ट्रायंगल के अंदर जाएंगे that is A C B, उस ट्रायंगल के अंदर जाएंगे तो आपको दिखेगा, उसमें आप लिख सकते हैं बीटा के अंदर आप लिख सकते हैं beta, and beta is, beta आ जाएगा आपके पास ए सी डिवाइड बाय, इस वाली ट्रायंगल के अंदर भी अगर आप स्लोप देखेंगे तो इस ट्रायंगल का जो स्लोप निकालने के लिए हमें टेन थीटा देखना है, टेन थीटा क्या आ जाएगा this perpendicular upon this base and this base is T two, है ना। तो हमारे पास आ जाएगा A C upon T two. यहाँ से अगर आप देखो तो टी टू आ जाएगा आपके पास यहाँ से V max divide by beta, okay. आपके पास टी वन भी आ गया और आपके पास टी टू भी आ गया, ओके। टी वन और टी टू आ गया। एक बार नेक्स्ट स्लाइड पे लिखते हैं, टी वन आपके पास आया V max upon alpha and T two आपके पास आया वी मैक्स अपॉन बीटा। अब मुझे पता है अगर दोनों टाइम को मैं ऐड कर दूं, यानी टी वन और टी टू को ऐड कर दूं तो टोटल टाइम टी बनेगा, है ना। तो T one plus T two that is equal to T. अब यहाँ पे टी वन का वैल्यू पुट कर दो, that is V max upon alpha और V max upon beta that is equal to T. और यहाँ से वी मैक्स अगर बाहर निकालोगे तो अंदर बचेगा one upon alpha plus one upon beta is equal to T. Alpha और बीटा का एलसीएम लोगे तो आपके पास बन जाएगा alpha plus beta upon alpha into beta is equal to T, और you will get V max is equal to alpha beta T divide by alpha plus beta, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है। इसी क्वेश्चन को फर्दर एक स्टेप और भी पूछा गया है JEE के एग्जाम में कि ठीक है वी मैक्स आ गया, अब ये बताओ पार्टिकल ने डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया, ठीक है, ठीक है। तो हमें पता है कि velocity time ग्राफ का जो स्लोप होता है वो हमें acceleration देता है, लेकिन velocity time ग्राफ के अंडर जो एरिया होता है वो हमें डिस्टेंस या फिर displacement देता है। तो एक फर्दर एक क्वेश्चन JEE एग्जाम में भी पूछा गया था, उसमें उन्होंने ये वाला आपसे पूछा था। तो हमें पता है कि अगर हम इस ट्रायंगल के अंडर एरिया निकाल लेंगे तो हमें डिस्टेंस पता चल जाएगा, है ना। तो अगर इसी क्वेश्चन को फर्दर आगे फ्यूचर में पूछा जाता है तो आप क्या करेंगे, आप बोलेंगे जो डिस्टेंस या फिर जो displacement होगा पार्टिकल का वो हो जाएगा वन बाय टू बेस। बेस क्या है, ये जो ट्रायंगल दे रखी है इसका बेस देखिए क्या हो जाएगा, जीरो से लेके टी तक, है ना, ये बेस हो जाएगा, तो बेस हो जाएगा इसका टी, है ना, इंटू हाइट, और इस ट्रायंगल की जो हाइट हो जाएगी वो ये हो जाएगी ए से लेके सी तक, और ए से लेके सी तक ही तो क्या है वी मैक्स, है ना, तो इसकी जगह लिख देंगे हम लोग वी मैक्स। और आपको जो वी मैक्स अभी आपने कैलकुलेट किया उसको पुट कर दीजिए, that is alpha beta T divide by alpha plus beta, ठीक है। और इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा one by two alpha beta upon alpha plus beta into T square. तो this is the distance और displacement ऑफ द पार्टिकल। ये जो पार्टिकल का हमें ग्राफ दे रखा था velocity time ग्राफ, ओके। एक बार दोबारा से देखते हैं, हालांकि हमें तो वी मैक्स ही फाइंड करना था, तो वी मैक्स आ जाएगा हमारे पास alpha beta one by two alpha beta, में टू का फैक्टर भी नहीं, सॉरी टू का फैक्टर नहीं आएगा uh, क्योंकि वो तो सिर्फ डिस्टेंस में आता है ना, तो हमारे पास आ जाएगा alpha beta T upon alpha plus beta, option D is correct, ठीक है। तो आज की क्लास में हमने कुछ बारह से पंद्रह क्वेश्चन किए हैं NEET एग्जाम के, कुछ और क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास में और डिस्कस करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। और लास्ट जो टॉपिक इस चैप्टर का बचा है दैट इज ओनली ग्राफ्स, यानी position time graph, velocity time graph, acceleration time graph, और ग्राफ से भी काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, ओके ओके। आज की क्लास को यहाँ तक देखने के लिए थैंक यू सो मच।